Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे हाई प्रोटीन नाश्ता, जो कि काफ़ी टेस्टी भी होगा खाने में। इसको आप पेट भर के खाएँगे और काफ़ी टेस्टी भी लगेगा और इसमें ढेर सारी प्रोटीन होगी। और वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आप देख सकते हैं ये नाश्ता कितना ज़्यादा टेस्टी दिख रहा है और खाने में यकीन मानिए काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप हर रोज़ यही बनाएँगे और काफ़ी कम टाइम में ये बन भी जाता है। तो हमने यहाँ लिया है तीन तरीके का दाल, जो कि साबुत है। तीनों ही दाल साबुत है, मूंग और उड़द और चना। तीनों ही हमने पचास ग्राम करके लिया है वज़न में और इसको मैंने पूरे रात के लिए भिगो लिया था, मतलब ओवरनाइट के लिए इसको मैंने छोड़ दिया था फूलने के लिए। तो दाल हमारा फूल चुका है और ये है तीन सौ ग्राम चावल। चावल मैंने थोड़ा सा बारीक वाला ही लिया है, आपके पास जो भी हो ले सकते हैं। चावल को भी मैंने पूरे रात के लिए भिगो दिया था। और ये चार हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और एक टमाटर मैंने चार टुकड़े करके डाल दिया है यहाँ पर। इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे पहले एक गिलास पानी, ताकि आसानी से ये ग्राइंड हो जाए और अच्छा स्मूथ इसको हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको पीस करके तैयार कर लिया है। और ये साबुत जो दाल होता है इसमें कितना मात्रा में प्रोटीन होता है ये तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं, सबको पता होता है और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है। तो ये नाश्ता एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर आधा गिलास पानी और डाला है मिक्सर जार को धो करके। उसके बाद एक छोटी चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार। बैटर कितना थिक चाहिए वो आप देख सकते हैं। जैसे इसको हम उठाएँगे तो थक्के सा गिरेगा, इस तरीके का बैटर हमें चाहिए। अब हम इसको रखेंगे साइड में और यहाँ पर हम इसके लिए चटनी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए आधा चम्मच यहाँ पर हम सरसों का तेल डालेंगे। गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। इसके बाद एक छोटी चम्मच जीरा, आठ से दस लहसुन की कलियाँ। इसको हम एक मिनट के लिए जीरा और लहसुन को भून लेंगे, थोड़ा सा कलर चेंज होने तक। और इसके बाद एक मीडियम साइज़ का ये प्याज हमने लिया है, इसको भी हम डाल देंगे इसमें काट के। और इन सारे चीज़ों का कलर चेंज होने तक हम भूनेंगे ताकि प्याज हमारा जैसे हल्का गोल्डन सा हो जाए, जिससे अच्छा सा टेस्ट आए इसमें। तो प्याज को हमें थोड़ा सा भून लेना है।
और यहाँ पर मैंने पाँच से छः सूखी लाल मिर्च डाला है तीखेपन के लिए। आप अपने हिसाब से इसको तीखा बना सकते हैं, थोड़ा कम या ज़्यादा। और ये दो बड़े साइज़ के टमाटर है, इसको भी मैंने चार टुकड़े करके डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के हिसाब से नमक या फिर आधी छोटी चम्मच। और अब हम लो फ्लेम करके इसको हम चार पाँच मिनट तक सॉफ्ट होने देंगे। आप चाहे तो इसको ढक कर भी पका सकते हैं ताकि ये जल्दी से गल जाए। और यहाँ पर चार पाँच मिनट हो चुका है, हमारा प्याज, टमाटर सारे चीज़ अच्छे से भुन गया है और सॉफ्ट भी हो गया काफ़ी। इसको हम पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे, इसके बाद हम इसको पीस लेंगे। तो ये ठंडा हो चुका है, इसको हम डाल देते हैं यहाँ पर मिक्सी जार में और अच्छा स्मूथ इसको हम पीस लेंगे चटनी को। तो चटनी को काफ़ी अच्छा पीस लेना है। पहले आपको बिना पानी का ही पीस लेना है, बाद में आपको जितना पतला या गाढ़ा रखना है आप उसके बाद पानी मिला सकते हैं पीसने के बाद। तो ये चटनी काफ़ी अच्छा है, इससे ज़्यादा पतला हम इसको नहीं करेंगे। आप चाहे तो इसको थोड़ा सा पानी मिला करके इसमें पतला कर सकते हैं इसको। तो हम चटनी को निकाल लेते हैं एक कटोरी में। तो यहाँ पर हमारा चटनी रेडी है और अब हम बना लेते हैं ये डोसा। तो इसको डोसा बोल सकते हैं, लेकिन ये डोसा से थोड़ा सा अलग है क्योंकि हमने इसको साबुत दाल का इसको इसमें इस्तेमाल किया है। तो हमने यहाँ नॉन स्टिक तवा रखा है और तवा हमारा गर्म हो चुका है, फ्लेम हमारा मीडियम पे है। तो दो चम्मच हमने यहाँ पर बैटर डाल दिया है और उसको इस तरीके से हम फैला देंगे जैसे डोसा फैलाते हैं। और जैसे एक तरफ से सिक जाए तो इसको हमें पलट देना है और दोनों तरफ से अच्छा क्रिस्प होने तक इसको पका लेना है और मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। इसको ज़रूरी नहीं है लो या हाई पे पकाना, मीडियम फ्लेम पे आराम से ये अच्छा से क्रिस्पी हो जाता है। तो दोनों ही तरफ से अच्छे से हम क्रिस्पी कर देंगे इसको। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा तेल भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पर तेल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। तो इसको हमने यहाँ पर बिना तेल का ही बनाया है। आप चाहे तो एक चम्मच दोनों साइड से एक एक चम्मच तेल डाल करके इसको तल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा एक डोसा तो रेडी है और इसी तरीके से हम बाकी का भी बना लेंगे। और बहुत ही हल्के हाथ से इसको फैलाना है। और आपको पता कैसे चलेगा कि एक तरफ से सिक चुका है। देखिए ऊपर से जिसका जो है ना, ऊपर से इसका कलर चेंज होने लगता है, दिख जाता है आपको थोड़ा सा इसका ब्राउन सा कलर। और तवा से बहुत ही आसानी से निकल भी जाएगा, पलटने में भी आपको आसानी होगा। तो इसलिए इसे साइड से इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये आसानी से हट रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर हमारा दूसरा डोसा भी रेडी है।
तो चलिए हम इसको भी सर्व कर लेते हैं। और मैंने इसके साथ यहाँ पर सब्ज़ी और चटनी के साथ मैंने इसको सर्व किया है। ये आलू की सब्ज़ी है, आप इसके साथ सांभर भी बना सकते हैं। और वैसे ये चटनी के साथ भी काफ़ी टेस्टी लगता है। आप इसके साथ नारियल के चटनी भी बना सकते हैं या फिर नॉर्मल केचप के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। तो काफ़ी टेस्टी लगता है ये। और सुबह के टाइम काफ़ी आराम से बन भी जाता है काफ़ी कम टाइम में, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।